दिल्ली हवाय अड़े पर बुधवार सुभा एक बड़ा हास सटल गया विस्तारा एरलाइस के एक विमान को उड़ान भड़ने की अनुमती दे दी गई थी जबकि एक अन्य विमान उतरनी की प्रिक्रिया में था एटी से के निदेश के बाद उड़ान रद कर दी गई जानकारी के अनुसार नयों दिखाटन किये गए रनवे से यूकिश सासो पच्चिस दिल्ली से बागडौगरा के लिए उड़ान भर रहा था साथ ही एहमदबास से दिल्ली की विस्तारा उड़ान समनांतर रनवे पर उतरने के बाद रनवे के अन्त की ओर बढ़ रही थी दोनों को एक ही समय में अनुमती दी गई थी लेकिन एटी सी ने तुरंत नियंत्रियन लिलिया जूटी पर तैनात एटी सी यानि के एर ट्रेफिक कंट्रोल अधिकारी ने ततकाल विस्तारा की उड़ान को उड़ान रद करने के लिए कहा एरपोर्ट अधिकारियों के मुताविक अगर उड़ान भर रही फ्लाइट को सही समय पड़ नहीं रोका जाता तो बड़ा हादसा हो सकता था मानक संचालन प्रिकरिया यानि के एसोपी के अनुसार ट्रेक ओफ लेंडिंग की प्रिकरिया के दोरान किसी भी विमान या वाहन के आवजाही की अनुवती नहीं है सूत्रो ने बताया कि जब बागडोगरा जा रहे है विवान के पाइलेट ने खोशना की कि एटीसी के निर्देश के कारण विमान उड़ान नहीं भरेगा तो यातरी थोड़ा आशंकित हो गए वरिष्ट पाइलेट और सेफटी मेटर्स फाउंडेशन के सरसापक कैप्टन अमी सिंग नी कहा कि उड़ान पत की निकटता के कारण संभावित यातायार टकराओ से बचने के लिए निकट दूरी वाले रनवे से उड़ान संचालन के लिए बहतर निगरानी और S.O.P. के स जाती है और दूसरे रनवे पर आने वाला विमान लेंडिंग उरत करने और आगे बढ़ने के लिए चक्कर लगाने का निंडे लेता है तो दोनों विमानों का उड़ान पत अंदर आ जाता है उन्होंने कहा कि हवा में टकराओ हो सकता है क्योंकि जिस रनवे से उन्हें जो